Hello everyone, welcome to Target For IQ, myself Ravindra Kumar. तो देखिएगा, एक महत्वपूर्ण निबंध पर हम चर्चा करेंगे और वह निबंध आपका बहुत चर्चा में रहता है, करंट के मुद्दे को लेकर के हो या आपका जो वर्तमान में तमाम देश इस पर लेकर आपके सबमिट करते रहते हैं, बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन इसको लेकर सबमिट करते रहते हैं। तो निबंध है आपका क्लाइमेट चेंज यानी कि jalvayu parivartan. ठीक है, jalvayu parivartan आपका ये निबंध है और परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण ये आपका निबंध होता है। किसी भी निबंध को लिखने से पहले उसका एक माइंड में फिगर सेट आपका माइंड में फिट हो जाना चाहिए कि हाँ, हमें इसमें क्या-क्या पॉइंट लिखने हैं, कितने हेडिंग्स या कितने हमें इसमें पैराग्राफ बनाने हैं। डायरेक्टली निबंध लिखने से बेटर है कि आप उसमें रफली जो लास्ट का आपका पेज होता है, ठीक है, या आपको जो पेपर मिलता है उसके पीछे, अ, थोड़े बहुत भी स्पेस अगर खाली है तो उसमें आप क्या करें, जो भी निबंध है आपका, ठीक है, उसको लेकर के कि उसका हमें टैगलाइन क्या देना है। टैगलाइन मतलब जो शुरू में हम एक कोटेशन टाइप में लिखते हैं उसमें क्या लिखना है वो आप लिखेंगे। फिर दूसरा आता है उसका संदर्भ, मतलब जिस बारे में वह निबंध पूछा गया है उसका थोड़ा कॉन्टेक्स्ट आपको देना होता है कि आखिर इसमें क्या-क्या चीज़ें हमें डालनी हैं और किन-किन विषय पर हमें उसमें ध्यान देना है। इस तरीके से हमारे निबंध का एक प्रॉपर जो लेखन होता है वह शुरू हो जाता है। फिर हम उसमें धीरे-धीरे जो भी चीज़ें होंगी आपकी, उसके कुछ प्रभाव होंगे, सकारात्मक होंगे, नकारात्मक होंगे, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ होंगी, कुछ अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर अगर ट्रीटी या कुछ सबमिट हुई है उसका जिक्र करेंगे, और भविष्य में क्या-क्या पॉसिबिलिटी है उसकी, क्या-क्या उसमें सुधार हो सकते हैं। तो जब भी निबंध को अगर हम, अ, मतलब एक फिनिशिंग लाइन पर आते हैं तो उसमें ध्यान देना होता है कि जो हमारा लास्ट का पैराग्राफ है, जो हम लास्ट में वक्तव्य कहना चाह रहे हैं, वो हमेशा सकारात्मक होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि उसमें भी चेक करने वालों को लगे कि हाँ, कहीं ना कहीं निबंध लिखने की दृष्टि में पॉजिटिविटी मतलब सकारात्मकता का भाव भी झलकता है। तो ये चीज़ें भी आपको ज़रूर याद रखनी होती हैं। मेनली क्या है, जब भी आप कोई निबंध लिखते हैं, ठीक है, जब भी कोई आप निबंध लिखते हैं तो पहले उसका आप मन में सोचते हैं कि आखिरकार ये होता क्या है, फिर इसका कारक क्या-क्या होते हैं, क्या मनुष्य से रिलेटेड होता है, सामाजिक है, कैसा है। उसी प्रकार से फिर हमारे माइंड में उसकी फिगर बननी शुरू हो जाती है। जब भी आपको निबंध कराएँ तो कोशिश करें, जैसे अब jalvayu parivartan, परिवर्तन का आपका निबंध है तो आप जैसे कोई सा भी न्यूज़पेपर प्रेफर करते हैं तो आए दिन मतलब विद इन, अ, 15 डेज़ या आपका विद इन 1 वीक कोई ना कोई मुद्दा आपका पर्यावरण या जलवायु क्लाइमेट से लेकर आता ही रहता है, वो आपका ग्लोबल वार्मिंग हो, तो कुछ ना कुछ मुद्दे आपके अक्सर न्यूज़पेपर्स वगैरह में भी, आपका कोई सा भी न्यूज़पेपर हो, जनरली दैनिक जागरण हो, अमर उजाला हो, आपका टाइम्स ऑफ इंडिया हो, कोई सा भी न्यूज़पेपर हो, तो आपको कहीं ना कहीं आपका jalvayu parivartan से रिलेटेड आर्टिकल देखने को मिल जाता है। तमाम घटनाएं हो रही हैं वर्तमान में, यूरोपीय देशों में टेम्परेचर दिन ब दिन ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और हिस्ट्री में यह भी दर्ज किया जा रहा है कि मतलब ऐसा टेम्परेचर यूरोप में कभी इंक्रीज़ नहीं हुआ, कभी नहीं बढ़ा। तो कुछ पॉइंट ऐसे भी डालने होते हैं, ठीक है। तो वर्तमान में जो चीज़ें हो रही हैं उसके आप कोई भी निबंध तैयार कर रहे हैं तो उसके कॉन्टेक्स्ट में आपके पास ज़्यादा मटेरियल हो जाता है अगर आप किसी न्यूज़पेपर वगैरह का सहारा लेते हैं। अब जैसे jalvayu parivartan के ऊपर पहले इसमें कोटेशन देने की कोशिश की गई है, मतलब एक हमने छोटी सी इसमें लाइन रखी है कि पृथ्वी सभी मनुष्य की ज़रूरत पूरी नहीं, सॉरी पूरी करने के लिए पर्याप्त संसाधन प्रदान करती है, लेकिन लालच पूरा करने के लिए नहीं। क्योंकि इस लाइन का उद्देश्य अगर हम कहीं ना कहीं देखें तो पृथ्वी के कॉन्टेक्स्ट में और jalvayu parivartan जो है उससे इसको जोड़ा गया है। क्योंकि हमने मनुष्य ने वर्तमान में पृथ्वी का इस तरीके से आर्थिक दोहन करना शुरू कर दिया है एक लिमिट से आउट, ठीक है। और उसका प्रभाव क्या हो रहा है क्लाइमेट चेंज पर, असमय पर बारिश हो रही है और नियमित ग्लेशियरों का एक कह सकते हैं कि क्रमबद्ध तरीके से ना पिघलना, असमय पर भी उनका पिघलना जारी रहना या उनमें तेज़ी आना, इंक्रीजिंग होना, ठीक है। तो इस तरीके से आप कोटेशन देंगे। कोई सा भी निबंध हो आपका, महिला के ऊपर निबंध है, महिला सशक्तिकरण के ऊपर निबंध है, या भारतीय लोकतंत्र के ऊपर निबंध है, या भारतीय संस्कृति के ऊपर निबंध है, तो कोशिश करें अगर आपको कोई कोटेशन याद में नहीं है तो एक ऐसी लाइन बनाएं कि जिससे इफेक्ट पड़े कि हाँ उसमें कहना क्या चाह रहे हैं। अब आप इसमें देख रहे होंगे इस लाइन में कि इसको रिलेट कर दिया गया है पृथ्वी से, ठीक है। तो jalvayu parivartan सिंपल है, इम्पैक्ट कहीं ना कहीं पृथ्वी पर भी पड़ता है, पृथ्वी पर ही पड़ रहा है, ठीक है। अब देखिएगा क्या है jalvayu parivartan, क्या है jalvayu parivartan. तो यहाँ पर आप देखेंगे jalvayu parivartan को समझने से पूर्व यह समझ लेना आवश्यक है कि जलवायु क्या होता है। सामान्यतः जलवायु का आशय किसी दिए गए क्षेत्र में लंबे समय तक औसत मौसम से होता है। एक जलवायु होता है आपका, ठीक है, उसमें क्या होता है आपका लंबे समय से कहीं का भी जो मौसम रिकॉर्ड होता है वही आपका जलवायु होता है, ठीक है, लंबे समय का मौसम। अब यहाँ पर देखिएगा जैसे अतः जब किसी क्षेत्र विशेष के औसत मौसम में परिवर्तन आता है तो उसे jalvayu parivartan कहते हैं। जब किसी क्षेत्र विशेष के औसत टेम्परेचर में जो भी परिवर्तन आता है। jalvayu parivartan को किसी एक स्थान विशेष में महसूस किया जा सकता है एवं संपूर्ण विश्व में भी। यदि वर्तमान संदर्भ में बात करें तो यह इसका प्रभाव लगभग संपूर्ण विश्व में देखने को मिल रहा है। फिर आप इसमें अभी इसका कॉन्टेक्स्ट चल रहा है, अभी इसका जो बेसिक बना रहे हैं हम निबंध के पृष्ठभूमि तैयार कर रहे हैं, अभी वो चल रही है, ठीक है। फिर इसमें जो बात की गई है वह यह है कि पृथ्वी का अध्ययन करने वाले वैज्ञानिक बताते हैं कि पृथ्वी का तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है। पृथ्वी का तापमान बीते सौ वर्षों में एक डिग्री फ़ारेनहाइट तक बढ़ गया है। ये आपने इसमें पॉइंट डाल दिया तो कहीं ना कहीं निबंध में एक बूस्ट, मतलब एक जान सी डल जाती है कि हाँ निबंध कोल्ड्रेट आपने इसको टच कर दिया है किससे, थोड़ा सा बैकग्राउंड से भी, ठीक है। पृष्ठभूमि ही क्या होती है, थोड़ा बैकग्राउंड लेवल भी तैयार करना उसका, ठीक है। पृथ्वी के तापमान में यह परिवर्तन संख्या की दृष्टि से काफ़ी कम हो सकता है, परंतु इस प्रकार के किसी भी परिवर्तन का मानव जाति पर बड़ा असर हो सकता है। jalvayu parivartan के कुछ प्रभावों को वर्तमान में ही महसूस किया जा सकता है। पृथ्वी के तापमान में वृद्धि होने से हिमनद, जो ग्लेशियर्स हैं आपके, ठीक है, ग्लेशियर्स हैं, उसका जिक्र हो रहा है, हिमनद पिघल रहे हैं और महासागरों का जल स्तर बढ़ता जा रहा है। आपने भी देखा होगा, आए दिन आप सुनते हैं कि ऐसा कुछ सालों में आने वाले वर्तमान 40-50 सालों में कुछ भारत के भी द्वीप हैं, जैसे लक्षद्वीप में कुछ द्वीप हैं, अंडमान निकोबार में द्वीप हैं, या आपके इंडोनेशिया में कुछ द्वीप हैं, या जापान के कुछ द्वीप हैं। मतलब जो आपके एक समुद्र के आसपास जो क्षेत्र हैं, ठीक है, उनके कुछ द्वीप क्या हैं, आने वाले कुछ वर्षों में डूबने वाले हैं। वो क्यों डूबने वाले हैं? क्योंकि jalvayu parivartan, क्लाइमेट चेंज इस कदर हो रहा है कि उसका कहीं ना कहीं निगेटिव इम्पैक्ट ग्लेशियर्स पर पड़ रहा है और ग्लेशियर एक तेज़ी से पिघल रहे हैं। मतलब एक ग्लेशियर पिघलते तो हैं लेकिन वे तेज़ी से पिघल रहे हैं और उनसे क्या हो रहा है, ग्लेशियर तेज़ी से पिघलने से आपका जो समुद्र का वाटर लेवल है वह काफ़ी इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। वैसे कहा तो ये भी गया कि मुंबई के जो आसपास के क्षेत्र हैं, जो आपके तटीय रेखा के आसपास है महाराष्ट्र के, उनका भी खतरा आने वाले तीस चालीस सालों में काफ़ी बढ़ सकता है। अब यहाँ पर संदर्भ थोड़ा सा, वहाँ पर हमने jalvayu parivartan को समझा, संदर्भ में देखिएगा वर्ष 2100 तक भारत समेत अमेरिका, कनाडा, जापान, न्यूजीलैंड, रूस और ब्रिटेन जैसे सभी देशों की अर्थव्यवस्थाएं jalvayu parivartan के असर से अछूती नहीं रहेंगी। यानी कि अभी तो आपका 2023 चल रहा है, अभी हम जैसे 2100 में आएंगे तो यहाँ पर कुछ फ्यूचर पॉइंट भविष्य को लेकर भी बताया गया है। आपके अगर सारे नाम याद नहीं हो तो थोड़े से मतलब इस तरीके से याद रखें, जैसे अमेरिका है, कनाडा है, या रूस है, न्यूजीलैंड है, ब्रिटेन है, ये तो नॉर्मल से नाम है, ठीक है। कुछ समय पूर्व कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय की एक शोध टीम ने 174 देशों के 1960 के बाद jalvayu parivartan संबंधी आंकड़ों का अध्ययन किया है। अध्ययन के अनुसार पृथ्वी पर डेढ़ डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान की स्थिति में विभिन्न देशों की अर्थव्यवस्थाओं के साथ साथ मानव के अस्तित्व पर भी खतरा उत्पन्न हो जाएगा। मानव के अस्तित्व अस्तित्व से क्या मतलब है कि कुछ प्लेसेस ऐसे होंगे जो आपके वाटर लेवल बढ़ने से ओशियन के वे क्या होंगे, वहाँ पर डूब जाएंगे, ठीक है। इसके अतिरिक्त पिछली सदी से अब तक समुद्र के जल स्तर में भी लगभग आठ इंच की बढ़ोतरी दर्ज की गई। आठ इंच आप समझ सकते हैं, तीन इंच लगभग आपका वन फिंगर में होता है, ठीक है। तो कम से कम तीन इंच, मतलब तीन फिंगर अगर आप देखें तो वो लगभग इतना, ठीक है, आठ इंच की वृद्धि हो चुकी है। तो कहीं ना कहीं खतरा तो है, जाहिर सी बात है। वहीं संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्यालय के अनुसार भारत को jalvayu parivartan के कारण हुई प्राकृतिक आपदाओं से वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे 2019 के बीच की समावधि के दौरान लगभग 8,500 करोड़ डॉलर की आर्थिक क्षति का सामना करना पड़ा है। अब jalvayu parivartan हो रहा है, आपने देखा होगा असमय पर बारिश हो रही है, ठीक है। कुछ हमारे ऐसे स्टेट्स हैं या यूनियन टेरिटरी हैं जहाँ पर या तो बारिश होती नहीं है और हो भी रही है तो इस कदर हो रही है कि वहाँ से जो पब्लिक जीवन में बहुत ज़्यादा अस्त व्यस्त हो रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आर्थिक क्षति भी हो रही है, ठीक है। एक तरीके से मानव क्षति तो हो रही है, मनुष्य बहुत सारी डेथ्स वगैरह भी होती हैं, ठीक है, और उसमें आर्थिक क्षति भी हो रही है, धन की क्षति भी हो रही है। यदि पूरी दुनिया की बात की जाए तो इसी समावधि में तकरीबन तीन लाख करोड़ डॉलर की क्षति हुई है। हाल ही में jalvayu parivartan पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क के तत्वाधान में आयोजित कॉप 26 सम्मेलन ग्लासगो में jalvayu parivartan के प्रभाव से निपटने के लिए विभिन्न दिशा निर्देश जारी किए गए, जैसे 2050 तक नेट जीरो लक्ष्य समुद्री और समुदाय और प्राकृतिक आवासों की रक्षा के लिए अनुकूल वातावरण तैयार करना है। मतलब नेट जीरो यहाँ पर लक्ष्य रखा है 2050 तक। अब जैसे jalvayu parivartan के कारण है, फटाफट से आप लिखते रहिएगा। अब कोई सा भी nibandh होता है, हर तरह का nibandh होता है, हर किसी nibandh में कारण भी नहीं मिलते हैं, ठीक है। मतलब हर तरीके के nibandh की एक आप कह सकते हैं कि जो लेखन शैली है थोड़ी अलग होती है, परिवर्तित होती है। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे कुछ, अगर हम दिखाना चाहें आपको, जैसे पैराग्राफ है, ठीक है, इस तरीके से थोड़ा दिखाना चाह रहे हैं, तो इसकी लाइनिंग का अगर आप देखें, जैसे कि मैंने आपको पब्लिक वीडियो में बताया होगा कि जब भी nibandh लिखें तो एक सेट लाइन में लिखें दोनों तरफ से। यहाँ आप देख रहे हैं यहाँ पर भी पूरा एक सेट है, ठीक है, यहाँ पर भी पूरा अंतर रखा गया और लाइनिंग भी सेम है लगभग। तो इस तरीके से लेकर के आपको भी चलना है। यह nibandh शुद्धि में काफ़ी महत्वपूर्ण आपका रोल निभाता है। तो निम्न कारण है इसके दो विभाग, अब इसको दो भागों में बांट दिया गया है। जो इसके कारण हैं वो कौन-कौन से हैं, एक प्राकृतिक गतिविधियां हैं, एक मानवीय गतिविधियां हैं। पहले बात की गई है प्राकृतिक गतिविधियों की, ठीक है, प्राकृतिक गतिविधियों की। आप Bihar Judiciary की तैयारी कर रहे हैं या UP APO की तैयारी कर रहे हैं या आप पीसीएस जे की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्टेट जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं, और भी आपके आर ओ आर ओ के जो एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट nibandh है, ठीक है। इसमें थोड़ा एक डाटा हम इसमें चेंज कर देंगे अभी, जो आपका इसमें कॉप 27 भी हो चुका है, ठीक है, कॉप 27 उसको भी ऐड कर देंगे। चलिए, तो अब इसमें जो प्राकृतिक हैं वे कौन-कौन से कारक हैं, प्राकृतिक गतिविधियां क्या-क्या हैं, जैसे महाद्वीपीय संवहन, ये क्या होता है जी, महाद्वीपीय संवहन। सृष्टि के आरंभ में सभी महाद्वीप एक ही बड़े धरातल के रूप में पृथ्वी पर विद्यमान थे, किंतु सागरों के कारण धीरे-धीरे वे एक दूसरे से दूर होते गए। आज उनके अलग-अलग खंड बन गए हैं। महाद्वीप संवहन अर्थात महाद्वीपों का खिसकना अब भी जारी है। आपने सुना होगा अफ्रीका की घटना, ठीक है, आप इसको यहाँ पर ऐड कर सकते हैं आराम से। अफ्रीका में आपने सुना होगा जीलैंडिया शायद उसका नाम था, जिसको बोल रहे हैं कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका का कुछ पार्ट और नीचे तक उसका अलग होता हुआ प्रतीत हो रहा है, तो नए नए महाद्वीप का उसमें निर्माण हो रहा है, तो कहीं ना कहीं उसको भी आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। करंट का यही फ़ायदा होता है अगर आप टच में भी हैं थोड़ा सा। तो महाद्वीप संवहन अर्थात महाद्वीपों का खिसकना अब भी जारी है, जिसकी वजह से समुद्री धाराएं व हवाएं प्रभावित होती हैं और इसका सीधा प्रभाव पृथ्वी की जलवायु पर पड़ता है। हिमालय पर्वत की श्रृंखला प्रतिवर्ष एक मिलीमीटर की दर से ऊंची हो रही है, जिसका मुख्य कारण भारतीय उपखंड का धीरे धीरे एशियाई महाद्वीप की ओर खिसकना है। जो भारतीय उपखंड है वह धीरे धीरे ऊपर की ओर खिसक रहा है। फिर है जलवायु सॉरी ज्वालामुखी विस्फोट, इसका भी जो एक गहरा प्रभाव jalvayu parivartan पर पड़ता है। जलवायु विस्फोट होने पर बड़ी मात्रा में गैसें निकलती हैं, कुछ बहुत ज़्यादा हानिकारक गैसें निकलती हैं, उसी की यहाँ पर चर्चा की गई है। सल्फर डाइऑक्साइड हो, जलवाष्प हो, एक और याद रखिएगा यहाँ से आपका जो ज्वालामुखी ज्वालामुखी में सबसे ज़्यादा हानिकारक गैस निकलती है वह जलवाष्प ही होती है, ठीक है, आदि तथा धूलकण वायुमंडल में उत्सर्जित होते हैं, जो कि वायुमंडल की ऊपरी परत समताप मंडल में जाकर फैल जाते हैं। आपका समताप मंडल जो होता है स्ट्रेटोस्फेयर, और पृथ्वी पर आने वाले सूर्य प्रकाश की मात्रा घटा देते हैं, ठीक है, जिससे पृथ्वी का तापमान कम हो जाता है। एक अनुमान के अनुसार प्रतिवर्ष लगभग 100 लाख टन कार्बन डाइऑक्साइड गैस ज्वालामुखी विस्फोट द्वारा वायुमंडल में फैल जाती है। 1816 में ये कुछ रिकॉर्ड है, अगर आप इसको याद कर सकते हैं तो रख लीजिएगा, वरना इतना काफ़ी है, ठीक है। चलिए, पृथ्वी का झुकाव, जो प्राकृतिक कारणों में आपका पृथ्वी का झुकाव, पृथ्वी का झुकाव के कारण ऋतुओं में परिवर्तन होता है। बिल्कुल ये क्वेश्चन भी बनता है आपका, ऋतुओं में परिवर्तन का मूल कारण क्या है, तो ये पृथ्वी का झुकाव ही होता है, ठीक है। अधिक झुकाव अर्थात अधिक गर्मी तथा अधिक सर्दी, और कम झुकाव अर्थात कम गर्मी तथा कम सर्दी मौसम। इस प्रकार पृथ्वी के झुकाव के कारण जलवायु प्रभावित होती है, ठीक है। समुद्री धाराएं हैं, इनके कारण भी। अब हम देखते हैं, जैसे समुद्री धाराएं को देख लीजिएगा। समुद्री धाराएं में क्या है कि जलवायु को संतुलित रखने में सागरों का बड़ा योगदान रहता है। पृथ्वी के इकहत्तर परसेंट भाग पर भाग में क्या है आपका समुद्र व्याप्त है, जो कि वर्तमान सॉरी जो कि वातावरण तथा जमीन की तुलना में दोगुना सूर्य का प्रकाश अवशोषित या अवशोषण करते हैं। सागरों को कार्बन डाइऑक्साइड का सबसे बड़ा सिंक कहा जाता है। वायुमंडल की अपेक्षा 50 गुना अधिक कार्बन डाइऑक्साइड गैस समुद्र में होती है। आप सोचते हैं कि समुद्र खाली पानी होता है, समुद्र कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है, समुद्र में ऑक्सीजन भी होती है, ठीक है। जो शैवाल वगैरह आपके होते हैं, ऑक्सीजन वहाँ से भी जनरेट होती है, वरना वो जीवित कैसे रहेंगे, सिंपल सी बात है। समुद्री बहाव में बदलाव आने से जलवायु प्रभावित होती है। अब कुछ मानवीय गतिविधियां हैं। मानवीय गतिविधियों में क्या होगा, बहुत सारी गतिविधियां आप इसमें बहुत ही सारा लिख सकते हैं। आपका 1000 शब्दों में आता है तो, तो भी लिख सकते हैं, लेकिन एक क्वांटिटी, एक जो लिमिट है शब्दों की, और पैराग्राफ्स की या हेडिंग्स की वो एक दायरे में रहनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि अगर 2000 या 1000 शब्दों में निबंध मांगा है तो दबादब लिखे ही जा रहे हैं, पर ठीक है, इतना भी नहीं लिखना है, कंसाइज फॉर्म में सारी चीज़ों को दर्शाना है। शहरीकरण है इसमें, आपको पता ही जब शहरीकरण होता है, ठीक है, जब शहरीकरण होता है तो उससे क्या होता है, तमाम तरह के रॉ मटेरियल्स वगैरह होते हैं, बिल्डिंग्स बनती हैं, उससे प्रदूषण वगैरह भी होता है, ठीक है। तो ये सभी क्या आता है, शहरीकरण से भी कहीं ना कहीं हमारा जो ऊंची ऊंची इमारतें बन रही हैं उनसे भी जलवायु पर प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है। अच्छा, औद्योगिकरण है, जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन है, jalvayu parivartan में औद्योगिकरण की बड़ी भूमिका है। उनसे क्या होता है, ग्रीन हाउस गैसें उत्सर्जित होती हैं आपकी, और वो कहीं ना कहीं ओजोन परत को नुकसान पहुंचाती हैं, जो आपकी ओजोन परत होती है, ओजोन लेयर होती है, ठीक है। वनोन्मूलन, ये क्या होता है जी, वनोन्मूलन होता है आपका पेड़ों का अधिक मात्रा में कटान होना, मतलब ट्रीज का अधिक मात्रा में काटा जाना, ठीक है। वनोन्मूलन, निरंतर बढ़ती हुई आबादी की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए वृक्ष काटे जा रहे हैं, जाहिर सी बात है। अब हर किसी को जो थोड़ा सा मॉडर्न लाइफ है, हर किसी को अपने घर में वुडन की हर चीज़ पसंद आती है, सेप हो कुछ भी चीज़ हो, हर किसी में वुडन लग रहा है, आपका कागज़ लग, वुडन लकड़ी से बन रहा है, तो कहीं ना कहीं वनोन्मूलन की जो एक वन हमारे आप कह सकते हो जलवायु को आपस में एक समन्वय बनाने के लिए संबंध स्थापित करते हैं बारिश को लेकर के, वह कहीं ना कहीं प्रभावित होता है, ठीक है। तो ये अंधाधुंध कटाई जारी है, इससे क्या है आपका jalvayu parivartan तेजी से वृद्धि हो रही है। रासायनिक कीटनाशकों एवं उर्वरकों का प्रयोग, इसके तो कहने ही क्या है, रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग इस तरीके से केमिकल जो फर्टिलाइजर्स हैं उनका प्रयोग हमारे दैनिक जीवन में बहुत ज़्यादा हो चुका है। और ये हरित क्रांति जब आपकी आई थी और इसका कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा प्रभाव का पंजाब और उसके आसपास जो क्षेत्र थे, पंजाब हरियाणा, यहाँ पर देखने को मिला था। शुरू शुरू में लगा था कि हाँ ये बहुत ज़्यादा, मतलब उस पर उस समय हमारी भी समस्याएं थी, हमारे देश की भी बहुत ज़्यादा समस्याएं थी, मतलब इतने इतनी जनसंख्या थी कि अच्छे से अन्न वहाँ पर हमारे पास खाने के लिए नहीं था। एक पी एल चार सौ अस्सी नाम से एक अन्न था जो मतलब गेहूँ था, वीट था, वो अमेरिका से मंगाया जाता था और वो आप समझिएगा इतनी मतलब निम्न कैटेगरी का गेहूँ था कि वहाँ पर जो पशु थे या स्पेशली पिग्स जो थे, सुअर्स जो थे, उनको वो खिलाया जाता था। तो कंडीशंस हमारी ये भी रही हैं कि हमने फर्टिलाइजर्स का उपयोग मजबूरी में किया और लेकिन कोई ऐसा नियम नहीं बना कि एक लिमिट में इसको रोक देना चाहिए। हालांकि अभी आपने सुना होगा, अभी क्या काफ़ी समय हो चुका है, सिक्किम एक आपका जैविक राज्य है, ठीक है, जैविक राज्य घोषित हो चुका है, तो कहीं ना कहीं उस दिशा में भी कदम बढ़ रहे हैं, लेकिन उस तेज़ी से नहीं जिस तेज़ी से हमारे जो कीटनाशक है उसका प्रयोग हो रहा है। कीटनाशकों से बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है, आपकी जो पृथ्वी है उसकी उर्वरक क्षमता कम होने लगती है, एटमॉस्फेयर में उसका प्रभाव पड़ता है, ठीक है। जो जनरली आप कीटनाशक का प्रयोग करते हैं तो जो एक केंचुआ होता है जिसको आप किसान का मित्र कहते हैं, तो कहीं ना कहीं उसको भी क्षति पहुंचती है। और आजकल देखा जा रहा है कि उसकी प्रेजेंस या उसकी उपस्थिति भी खेतों में बहुत कम होती जा रही है, ठीक है। तो इस प्रकार से कीटनाशकों का प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। jalvayu parivartan से प्रभाव बहुत ही बढ़िया टॉपिक है। जलवायु आ जाए, पर्यावरण आ जाए, आप इसमें आराम से लिख देंगे, ठीक है। एक ऐसा निबंध है कि कहीं ना कहीं पूछा ही जाता है। jalvayu parivartan से प्रभाव, क्या क्या प्रभाव होंगे। वर्षा पर प्रभाव होगा, जाहिर सी बात है वर्षा तो अनियमित हो रही है इस समय काफ़ी, और ऐसे ऐसे समय पर वर्षा हो जाती है, सर्दियों में वर्षा हो जाती है, बेमौसम बारिश हो जाती है, ठीक है। और फिर क्या होता है, उससे अधिक मात्रा में बारिश होती है तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारे क्लाइमेट चेंज पर भी फ़र्क पड़ता है, ठीक है। समुद्री जल स्तर पर प्रभाव, तो jalvayu parivartan होगा, ग्लेशियर्स पिघलेंगे, ठीक है। आपके ग्लेशियर के पिघलने के कारण जिसको औसत समुद्री जल स्तर इक्कीसवीं सदी के अंत तक 9 से 88 सेंटीमीटर बढ़ने की संभावना है, बहुत ज़्यादा बढ़ने की, चूँकि अभी तो 9 बढ़ ही चुका है हमारा, 8 और 9 लगभग, और अब ये बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, इतनी तेज़ी से क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है, औद्योगिकरण जो है वो बहुत तेज़ी से हो रहा है। हालांकि जो विकसित देश हैं उन्होंने एक, आप कह सकते हैं कि खाना पूर्ति करने के लिए जो विकासशील देश है उनको एक, एक कह सकते हैं कि कार्बन दंड एक उन पर रखा गया है, जो विकासशील देश है जहाँ पर इतना इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हो गया है उनको भुगतान करने के लिए, लेकिन उन्होंने अपने कोई खास कमी नहीं की है जो उनका इंडस्ट्रियलाइजेशन है, और ना ही इस पर उपाय किया है। ये जितनी मीटिंग्स वगैरह होती हैं, इंटरनेशनल मीटिंग्स होती हैं, जो विकसित डेवलप, डेवलप्ड कंट्री होते हैं, ठीक है, वे एक तरीके से विकासशील देशों को इतना महत्व नहीं देते, कागज़ों तक ही कुछ चीज़ें सीमित रहती हैं, वरना उनका सब ए वन चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर जिससे दुनिया की आधी से अधिक आबादी जो समुद्र से 60 किलोमीटर की दूरी पर रहती है, पर विपरीत प्रभाव पड़ेगा। jalvayu parivartan के परिणाम स्वरूप भारत के उड़ीसा, जितने भी तटीय राज्य हैं आपके भारत के या किसी भी महाद्वीप के जो भी तटीय राज्य हैं, उन पर काफ़ी निगेटिव इम्पैक्ट आने वाले समय में पड़ने जा रहा है, ठीक है। ये रिकॉर्ड है और ये वास्तविकता है, ये सच्चाई है, इसको स्वीकार करना पड़ेगा। फिर आपका यहाँ पर स्टेट दिए गए हैं तटीय कोस्टल जो आपके स्टेट्स हैं, ठीक है। परिणाम स्वरूप आसपास के गांवों व शहरों में 10 करोड़ से अधिक लोग विस्थापित होंगे, जबकि समुद्र में जलस्तर की वृद्धि के परिणाम स्वरूप भारत के लक्षद्वीप तथा अंडमान निकोबार द्वीपों का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। जैसा हम शुरू में जिक्र कर रहे थे, वहाँ पर ये आपके दूरगामी प्रभाव, नकारात्मक जो प्रभाव है इसके, उसको दर्शाया गया है, ठीक है। पीने के पानी की समस्या तो होगी, जनरल बात है। कृषि पर प्रभाव, कृषि पर भी प्रभाव देखा गया है आप नॉर्मली। अब जो निबंध है आपका, जैसे अभी इस पर चर्चा करें किस तरीके से इसको कंसाइज फॉर्म में थोड़ा माइंड में एक फिगर इसकी सेट कर सकते हैं, ठीक है। कृषि पर प्रभाव, jalvayu parivartan के कारण आपका कृषि पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। पैदावार पर जो एक उज्ज्वल आपकी उर्वर क्षमता होती है उस पर भी प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। संयुक्त राज्य अमेरिका में फसलों की उत्पादकता में कमी आएगी, जबकि दूसरी तरफ उत्तरी तथा पूर्वी अफ्रीका, मध्य पूर्वी देशों, भारत, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, मैक्सिको में गर्मी तथा नमी के कारण फसलों की उत्पादकता में बढ़ोतरी होगी। वर्षा जल की उपलब्धता के आधार पर धान के क्षेत्र में वृद्धि होगी। जाहिर सी बात है, अगर वर्षा जल या आपका कहीं पर इंक्रीज हो रहा है वाटर लेवल, तो धान की फसल को मतलब उसमें ज़्यादा वाटर चाहिए तो उसको तो फ़ायदा होगा, ठीक है। भारत में jalvayu parivartan के परिणामस्वरूप गन्ना, मक्का, ज्वार, बाजरा तथा रागी जैसी फसलों की उत्पादक दर में वृद्धि होगी, जबकि इसके विपरीत मुख्य फसल गेहूं, धान, जौ की उपज में गिरावट दर्ज की जाएगी। आलू के उत्पादन में अभूतपूर्व गिरावट दर्ज होगी। कृषि पर प्रभाव सिंपल भी बनाकर लिख सकते हैं आप, कृषि पर प्रभाव कि jalvayu parivartan से कृषि पर आपका जो हमारे फर्टिलाइजर्स वगैरह प्रयोग हो रहे हैं उनसे बहुत नकारात्मक प्रभाव हमारी आज आपके कह सकते हैं कि कृषि पर पड़ रहा है। क्योंकि आजकल क्या है कि कृषि पर आप बिना जो एक होता है एक पेस्टिसाइड आपके सीड्स होते हैं किसी भी चीज़ के लिए, तो बिना उनके प्रयोग आप कुछ भी कार्य खेती में भी नहीं कर सकते, तो वो भी हमारी कृषि पर कहीं ना कहीं प्रभाव है। जैव विविधता, बायोडाइवर्सिटी पर इफेक्ट आप इस पर भी पड़ेगा आपका jalvayu parivartan का प्रभाव जैव विविधता पर भी पड़ेगा। किसी भी प्रजाति को अनुकूल हेतु समय की आवश्यकता होती है। वातावरण में अचानक परिवर्तन से अनुकूलन के प्रभाव में उसकी मृत्यु हो जाएगी। jalvayu parivartan का सर्वाधिक प्रभाव समुद्र के तटीय क्षेत्रों में पाए जाने वाली दलदली क्षेत्र की वनस्पतियों पर पड़ेगा। क्योंकि जो आपकी बायोडाइवर्सिटी है वह अधिकांशतः तटीय क्षेत्रों में ही देखने को मिलती है, ठीक है। और यहाँ पर पूरा जिक्र किया गया दलदली वन, जिन्हें ज्वारीय आपके वन भी कहते हैं, गरान भी इनको कहते हैं, ठीक है, ज्वारीय, गरान, और इस प्रकार इन पर भी कहीं ना कहीं नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। चलिए फिर है मानव स्वास्थ्य पर प्रभाव, तो मानव स्वास्थ्य पर भी आपका नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। इसमें दूसरी अगर हम बात करें, समझिएगा अभी वन सेकंड थोड़ा सा, हाँ अब देखिएगा जैसे मानव स्वास्थ्य पर भी प्रभाव पड़ेगा, जाहिर सी बात है। तो अब इसमें जैसे jalvayu parivartan से निपटने हेतु क्या क्या प्रयास हैं, कोई भी समस्या है किसी भी प्रकार की, कोई भी nibandh है आपका, तो उसमें कुछ ऐसी स्थितियां हैं जिससे उसमें प्रोग्रेस नहीं हो पा रही है, तो आप उससे कैसे निपट सकते हैं, यह भी एक महत्वपूर्ण नियम होता है, मतलब रोल होता है, ठीक है। jalvayu parivartan से निपटने हेतु वैश्विक प्रयास क्या क्या चल रहे हैं। I P P, I P C C आपने सुना होगा, जलवायु परिवर्तन पर अंतः सरक-, अंतर सरकारी पैनल होता है, ठीक है। और jalvayu parivartan इसके प्रभाव और भविष्य के संभावित जोखिमों के साथ साथ अनुकूलन तथा jalvayu parivartan को कम करने हेतु नीति निर्माताओं को रणनीति बनाने के लिए नियमित वैज्ञानिक आकलन प्रदान करना है। जो जलवायु को लेकर एक आकलन या अपना रिकॉर्ड भविष्य को लेकर जारी करता है, आईपीपीसी, आईपीसीसी करता है, ठीक है। आईपीसीसी आकलन सभी स्तरों पर सरकारों को वैज्ञानिक सूचनाएं प्रदान करता है, जिसका इस्तेमाल जलवायु के प्रति उदार नीति विकसित करने के लिए किया जा सकता है। फिर यहाँ पर यूएनएफसीसी का जिक्र किया गया है, यानी कि संयुक्त राष्ट्र jalvayu parivartan फ्रेमवर्क सम्मेलन यूएनएफसीसी एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जिसका उद्देश्य वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को नियंत्रित करना है। उन्नीस सौ पचानवे से लगातार यूएनएफसीसी आपका बैठकों का वार्षिक बैठकें इसके द्वारा होती हैं, ठीक है। इसके तहत ही वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में बहुचर्चित क्योटो, आपका एक जी का क्वेश्चन भी था, क्योटो किससे संबंधित है, तो क्योटो आपका ये आपका क्योटो प्रोटोकॉल जो है आपका किससे संबंधित है, ग्रीन हाउस गैसों से संबंधित होता है। फिर पेरिस समझौता jalvayu parivartan से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लक्ष्य के साथ संपन्न बत्तीस पृष्ठों एवं उनतीस लेखों वाले पेरिस समझौते ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए एक ऐतिहासिक समझौते के रूप में मान्यता प्राप्त है। कुछ चीज़ें आप स्किप भी कर सकते हैं इस रिकॉर्ड, जैसे ये लाइन है आप इसको भी इस, इसको स्किप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर अगर हम बात करें तो यहाँ पर अब इसके थोड़ा सा हम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में आए कि भारत ने jalvayu parivartan को लेकर क्या क्या किया है। तो jalvayu parivartan पर राष्ट्रीय कार्य योजना 2008 में शुरू किया गया था और इसमें कुछ आपके आठ मिशन हैं, ठीक है। jalvayu parivartan पर भारत की तरफ से जो आपका प्रोग्राम शुरू किया गया था, जो योजना शुरू की गई थी, उसमें क्या है, आठ प्रोग्राम है। कौन कौन से हैं? राष्ट्रीय सौर मिशन, सौर मिशन को बढ़ावा देना, जाहिर सी बात है जो सौर मिशन को बढ़ावा मिलेगा तो कहीं ना कहीं जो ग्रीन हाउस गैस वगैरह का उत्सर्जन होता है अन्य स्रोतों से वह कम होगा। विकसित ऊर्जा दक्षता के लिए राष्ट्रीय मिशन, सुस्थिर निवास पर राष्ट्रीय मिशन, राष्ट्रीय जल मिशन, सुस्थिर हिमालय परिस्थिति परिस्थितिकी तंत्र हेतु राष्ट्रीय मिशन, हरित भारत हेतु राष्ट्रीय मिशन, सुस्थिर कृषि हेतु राष्ट्रीय मिशन और jalvayu parivartan हेतु रणनीतिक ज्ञान पर राष्ट्रीय मिशन। इस तरीके से आप इसमें समझा सकते हैं। अब समझिएगा आप लोग कि इसमें हम कैसे और अच्छे तरीके से चीज़ों को याद रख सकते हैं। शुरू से देख लेते हैं एक बार किस तरीके से आपको याद रखना है। काफ़ी बड़ा निबंध है। jalvayu parivartan पर ज़्यादा सोचने की ज़रूरत भी है क्योंकि डायनेमिक आपका निबंध है, ठीक है। किसी एक क्षेत्र में नहीं है कि भारतीय संस्कृति पर है, संस्कृति पर लिख दिया, jalvayu parivartan हुआ या एक दो निबंध ऐसे हैं, आ, कोई आपका अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर कोई किसी मुद्दे पर हुआ, ठीक है। जैसे इस समय आपका चल रहा है कि वैश्विक युद्ध की स्थिति जो बन रही है उसको लेकर के हुआ, तो ये निबंध ऐसे होते हैं जो भारत के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय चीज़ों, अंतर्राष्ट्रीय न्यूज़ को भी कवर करते हैं, ठीक है।
सिंपल है, कोटेशन दें निबंध में अच्छी सी, फिर क्या है वो चीज़ जिसके बारे में निबंध पूछा गया उसके बारे में बताएं, फिर इसका थोड़ा कॉन्टेक्स्ट देने की कोशिश करें, फिर उसके कारण क्या हैं उस पर बात करेंगे, फिर उसके कारण आपने प्राकृतिक हैं या मानव हैं, दोनों कारणों का उल्लेख करने की कोशिश करेंगे। फिर दोनों कारणों का उल्लेख हो जाएगा तो फिर आप उसमें उसके प्रभाव क्या हैं वो भी बताने की कोशिश करेंगे, और जब प्रभाव हो जाएगा तो उसको लेकर क्या क्या प्रयास किए जा रहे हैं उसको बताने की कोशिश करेंगे, और जब ये हो जाएगा तो वर्तमान में कुछ चीज़ें चल रही हैं उसको लेकर, और फिर जब भारत के कॉन्टेक्स्ट में है उस चीज़ को डालने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से हम निबंध अपना पूरा कंप्लीट करते हैं। बिहार जुडिशरी वालों के लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये निबंध है। अदरवाइज़ जिस भी स्टेट जुडिशरी की आप तैयारी कर रहे हैं, आर ओ आर ओ की कर रहे हैं, उसके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट ये निबंध होने वाला है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा निबंध कैसे लगा है, और जो आपकी क्वेरी है और किसी निबंध को लेकर के आप वो भी बताइएगा, ताकि हम उस पर भी आपका प्रॉपर वीडियो तैयार कर सकें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और लास्ट में आपको पता ही है हमारा बैच चल रहा है स्पेशली बिहार जुडिशरी के लिए, तो आप हमारे नंबर पिछहत्तर डबल जीरो ग्यारह जीरो तीन सौ चौदह पर नंबर पर कॉल या WhatsApp करके पूरे बैच की जानकारी ले सकते हैं। लगभग सारी चीज़ें हम कवर कर चुके हैं। आप इसमें जुड़ेंगे तो आपको सारे लाइव रिकॉर्ड क्लासेस मिल जाएंगी, और इसके साथ साथ हम इसमें मल्टीपल रिवीजन भी शुरू कर देंगे। ठीक है, अभी तो हमने कोर्स कंप्लीट करा और एक पेपर भी तैयार हो चुका है लगभग आपका, जो आपको दे दिया जाएगा। सारी चीज़ें तय समय सीमा पर चल रही हैं, बहुत अच्छे के तरीके से चल रही हैं। हिंदी है, हल्के में ना लें, रिवीजन करते रहें, थोड़ा सा आधे पौन घंटा पढ़ते रहें। Thank you so much.